नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज़ रूम से। आज न्यूज़ रूम से बात करेंगे डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की। जी हाँ, बात भी इसलिए करना चाहेंगे क्योंकि आज का भी ऐतिहासिक दिन है। आज 13 अक्टूबर है और 13 अक्टूबर 2022 को हम बात कर रहे हैं नासिक के येवला से। नासिक के येवला में बाबा साहब ने आज ही के दिन सत्तासी वर्ष पूर्व ये कहा था कि हिंदू धर्म में मेरा जन्म जरूर हुआ है, लेकिन हिंदू बनकर मैं मरूंगा नहीं। और उस बात को साबित कर दिया बाबा साहब ने 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर की दीक्षा भूमि पर। अपने लाखों अनुयायियों के साथ बाबा साहब ने नागपुर की दीक्षा भूमि पर बौद्ध बनकर धम्म दीक्षा ली और तभी से बौद्ध धर्म पुनर्जीवित हुआ। नासिक के येवला में आज मुक्ति भूमि पर सत्तासी वर्ष हो गए हैं और इस सत्तासी वर्ष के वर्धापन दिन पर लाखों की तादाद में लोग नासिक के येवला में आए हुए हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि नासिक के एक कलाकार शिंदे ने एक ऐसी कलाकृति पेश की है जो नायाब है। उन्होंने कहा है कि इस कलाकृति के जरिए बाबा साहब को मान वंदना दी है। आखिर ये क्या कलाकृति है, आप खुद ही देख लीजिए।
भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को एक मुक्तिदाता के तौर पर पहचाना जाता है। अपने समाज को गुलामी और छूत अछूत के दल से निकालने वाले डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर हर उस शख्स के लिए अनमोल है जो आज उनके द्वारा दिए गए स्वतंत्र जीवन को जी रहे हैं। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने अपने जीवन में कहा था कि मैं हिंदू बनकर जन्मा जरूर हूँ, लेकिन हिंदू बनकर मैं मरूंगा नहीं। और ये बात डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने सच भी करके बताई। लेकिन ये बात बाबा साहब ने कब और कहा कही थी, ये बहुत कम लोग जानते हैं। 13 अक्टूबर यानी आज ही के दिन डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने 1935 को ये बात नासिक के येवला में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान पहली बार दोहराई थी और उसके बाद नागपुर की दीक्षा भूमि में 14 अक्टूबर 1956 को डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने बुद्ध धम्म की दीक्षा लेकर येवला में की गई अपनी घोषणा को सच करके दिखाया है। येवला की इसी मुक्ति भूमि को आज 87 वर्ष पूरे हो गए, जिसके चलते डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को मानने वाले एक कलाकार मंगेश शिंदे ने बाबा साहब के जीवन और मुक्ति भूमि की याद को भाकर की रोटी पर साकार किया है।
इसे साकार करने के बाद मंगेश शिंदे मानते हैं कि आज जो भी जीवन उनको और उन जैसे कई लोगों को मिला है, वो परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की देन है। इसी के चलते सालाना नासिक के येवला में बाबा साहब को मानने वाले तमाम अनुयायी बड़ी संख्या में मुक्ति भूमि पहुंचते हैं। मंगेश शिंदे ने बाबा साहब को मान वंदना देते हुए बाबा साहब के चित्र, उनके हस्ताक्षर भी इस भाकरी पर उतारे हैं, जिसे साकार कर मंगेश शिंदे ने बाबा साहब को अभिवादन कर अनोखी मानवंदना देने की कोशिश की है।
तेरा ऑक्टोबर एकोणीसशे पस्तीस साली भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांनी येवला मुक्कामी घोषणा केली का मी Hindu म्हणून जन्माला आलो पण Hindu म्हणून मरणार नाही. ही घोषणा बाबासाहेबांनी येवला या ठिकाणी केली. त्यामुळे तेरा ऑक्टोबर या दिवशी जनसंख्या लाखोची जनसंख्येने लोक इथं येतात आणि दर्शन घेतात. त्यानिमित्ताने मी बाबासाहेबांचा फोटो बाजरीच्या भाकरीवरती पेंटिंग केला. त्यानंतर येवल्याचा स्तंभ मुक्तभूमीचा तोही बाजरीच्या भाकरीवरती मी काढल्या. आणि त्यानंतर कडूबाई खरात यांनी जे गाणं गायलं आहे का तुम्ही खाता त्या भाकरीवर बाबासाहेबाची सही आहे र, ही सुद्धा मी सही बाबासाहेबांची मी बाजरीच्या भाकरीवरती हुबेहूब काढलेली आहे. त्या याआधी मी पिंपळाच्या पानावर महापुरुषांचे वगैरे असे मी भरपूर पेंटिंग केलेलं आहे.
तो नासिक के इस कलाकार की आपने कला तो देख ली, जो आज के दिन समर्पित है डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर को। सत्तासी वर्ष पूर्व नासिक के येवला में बाबा साहब ने ये घोषणा की थी कि मैं Hindu बनकर जन्म जरूर लिया हूँ, लेकिन Hindu बनकर मैं मरूंगा नहीं, और उस बात को साबित कर दिया बाबा साहब ने। और आज इसी पृष्ठभूमि पर बाबा साहब को नमन करने के लिए हम भी अपनी मान वंदना बाबा साहब को देते हैं। जय भीम, नमो बुद्धाय।